हमने एक बहुत ही यशस्वी कह लीजिए, जोश भरा कह लीजिए, गुस्से वाला कह लीजिए, योगी आदित्यनाथ का भाषण बंगाल की भूमि में पुरुलिया में जाकर देख लिया है। अब सवाल यह है कि ममता बनर्जी तो अपनी पॉलिटिक्स करेंगी ना, उनका यह कहना है कि आपकी पार्टी के नेता जाकर वहां पर सांप्रदायिक आग लगाते हैं, इसलिए वो उनको रोकने में बाधा पैदा करती हैं। क्या होगा आपका जवाब?
देखिए, सांप्रदायिक सांप्रदायिकता का परिभाषा अकेले अगर ममता जी के पास है तो मैं समझता हूं कि ये गलत गलत है। और जब तक चुनाव की घोषणा नहीं होती है, एक साधारण नागरिक हो या किसी राज्य का मुख्यमंत्री, उसे अधिकार है कि भारत के किसी कोने में जा कर के वो सामान्य सभा को संबोधित कर सकता है, जनता को संबोधित कर सकता है, अपने कार्यकर्ताओं को संबोधित कर सकता है, अपने पार्टी को संबोधित कर सकता है। और मैं नहीं समझता हूं कि किसी राज्य में किसी व्यक्ति के प्रवेश पर, और ख़ास करके अगर वो राजनीतिक हो तो किसी प्रकार का प्रतिबंध हो। वैसे परिस्थिति में जब एक मुख्यमंत्री एक राज्य का जो 20 करोड़ के जनता का प्रतिनिधित्व कर रहा हो, और अगर अपने आप में उत्तर प्रदेश एक देश होता तो दुनिया का छठा सबसे बड़ा देश होता, उस राज्य का मुख्यमंत्री अगर संबोधन के लिए जनता के बीच में जाकर के अगर परमिशन मांगता है, अपने लैंडिंग परमिशन मांगता है, अपने कार्यक्रम की परमिशन मांगता है, तो ये ममता जी की जो मानसिक प्रवृत्ति है कि उन्होंने तय कर लिया है कि वो देश को भारत से, पश्चिम बंगाल को भारत से अलग ले जाएंगी, क्योंकि कहीं ना कहीं उनके मन में ये सवाल कौंध रहे हैं कि उनको अपना नेतृत्व, जो एक अभी परेड ग्राउंड में उनकी जो रैली हुई थी, उसमें ऐसा लगा था कि उनका नेतृत्व बाकी जो विरोधाभासी मित्र उनके हैं उससे उनकी दोस्ती हो जाएगी और उनको नेतृत्व मिल जाएगा।
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ।
शायद न मिलने की स्थिति में अब वो अपना स्थान खोज रही हैं और पूरी तौर से अपने स्थान बनाने के लिए भारत की सरकार ही नहीं, राज्य सरकारों से भी जो उनके पक्ष में या उनके सोच के दायरे में नहीं आते हैं उनको सांप्रदायिक करार देने का, तो सांप्रदायिक करार देने का अधिकार ममता जी को नहीं है। वो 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 अपना राजनीति करना चाहती हैं, उनको खुली छूट है, और अपने राज्य शासन का दुरुपयोग करना चाहती हैं तो उसकी भी उन्हें खुली छूट है। लेकिन वैसा ही दुरुपयोग उन्हें पुलिस कमिश्नर वाले मामले में किया तो उच्चतम न्यायालय का फटकार ही समझिए, जब उस व्यक्ति के खिलाफ का जांच रुका नहीं, अब उसे मेघालय में जाकर के अपने अपना अप, अपना अपना पक्ष रखना होगा, वहां पेशी देना पड़ेगा।
मेरा सवाल आपसे है मोनोजीत मंडल जी, पहले तो आप रूडी जी की बातों का जवाब दीजिए। ये बताइए कि ममता बनर्जी आखिर कर क्या रही हैं? मतलब कुछ तो आपको आधार देना होगा ना।
जी।
आप किसी तमाम अन्य राज्यों के जो विपक्षी पार्टियां हैं उनके मुख्यमंत्रियों का तो खुले हाथों से स्वागत करती हैं, लेकिन अगर बीजेपी का कोई आ जाए और उस पर भी योगी आदित्यनाथ अगर आने की बात कर दे, जो एक चुना हुआ मुख्यमंत्री है, तो उनसे बर्दाश्त नहीं होता है।
जी जी जी।
संविधान की रक्षा कैसे कर रही है फिर वो?
तो जोगी जी को मैंने तो देखा हो क्या जोगी जी का भूत था पुरुलिया में और बांकुड़ा में? ऐसा लगा जोगी जी है वो हालाँकि उड़ के नहीं आ पाए तो संन्यासी है, पैदल चलना आए पे है, लेकिन वो तो जोगी जी है ना।
नहीं, हेलीकॉप्टर लैंडिंग का परमिशन क्यों नहीं देती हैं?
पहले ये तो कंफर्म, वो मैडम जी पहले ये तो कंफर्म कर लीजिए वो जोगी जी है या जोगी की भूत है, वो भूत भी बन सकते हैं, पहले कंफर्म कर दीजिए ना, उसके बाद मैं आगे बात बढ़ाऊंगा।
आपने सुना नहीं मैंने क्या कहा?
आप तो बोल दिया ना नहीं हुआ तो वो जोगी जी थे ना, तो तो रैली हुआ, तो रैली हुआ।
भूत पिशाच आपको दिखता होगा सर, हम तो सवाल कर रहे हैं, जवाब दीजिए, इधर उधर की बात मत कीजिए, कहानियां मत बुनिए। मेरा सवाल आपसे यह है कि हेलीकॉप्टर लैंडिंग का परमिशन नहीं देना, पिछली बार फोन पर योगी को रैली को संबोधित करना पड़ा,
नहीं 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 क्यों बात मत करेंगे आप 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 रैली हुआ, रैली हुआ, वहां पर गाली दे के गया, बांग्ला को, बांग्ला को गाली दे के गया, रैली हुआ, उसके बाद आप कह रहे हो कि रैली नहीं हुआ, तो क्या कहूँ, भूत नहीं कहूंगा। उड़ के नहीं आ पाए तो क्या है, पैदल तो आए, गाड़ी में आए, वो तो सन्यासी है ना, जोगी जी है।
हेलीकॉप्टर लैंडिंग का परमिशन क्यों नहीं देती हैं? अरे वो तो रास्ता खोज के लोगों को गाड़ी से जाना पड़ता है क्योंकि हेलीकॉप्टर लैंडिंग का परमिशन नहीं देती हैं।
अरे जोगी जी सिक्योरिटी रीजन था कोई, पूछिए ना लोकल एडमिनिस्ट्रेशन से, अगर कुछ हो जाए।
अरे मंडल जी देखिए, तर्क और कुतर्क में ना जमीन आसमान का फर्क होता है।
हाँ, हेलीकॉप्टर, हेलीकॉप्टर लैंडिंग का परमिशन नहीं है, इसलिए कुछ तो, कुछ तो कारण होगा, कुछ तो कारण होगा, कुछ तो कारण होगा।
आप भी कुतर्क कीजिए, मैं भी बकबक करती रहूं। सुनिए, हाँ वही तो पूछ रही हूं,
पहले आप एक, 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 एक व्यक्ति आया, गाली दे के गया बांग्ला, बांग्ला को, वो आप, आप सीधा सीधा बोल दिया कि वो भूत है, नहीं है, तो मैं क्या कहूँ, भूत नहीं कहूंगा।
वो तो आया अपने दम पर आया ना, आप बेदम हो गए ना हेलीकॉप्टर लैंडिंग के बाद से।
हेलीकॉप्टर यहाँ का अपने दम पर आया तो आपने आपने अपने दम पर आपने क्यों हेलीकॉप्टर लैंडिंग मोदी जी का नहीं हुआ था, राजनाथ जी का नहीं हुआ था, अमित शाह जी का नहीं हुआ था, या कोई टेक्निकल कारण थे इसलिए नहीं हुआ।
योगी का क्यों नहीं? योगी का क्यों नहीं? हेलीकॉप्टर में क्या लगा है योगी जी के?
लेकिन रैली क्या रद्द, रैली क्यों, रैली क्यों, रैली क्यों, टेक्निकल, टेक्निकल कोई कारण होगा, रैली रद्द नहीं किया गया ना। और आप सुनिए मैडम जी, और राजीव, राजीव जी बहुत डेमोक्रेसी के बात कर रहे थे, आसाम जब गए थे हमारा छह, चार एमपी और दो एमएलए मिनिस्टर यहाँ से एयरपोर्ट में क्या किया, तस्वीर दिखाओ क्या, कैसे मारा पीटा गया आसाम के वहां पर पुलिस इंस्पेक्टर, या एयरपोर्ट से बाहर निकलने दिया, वो पॉलिटिकल रैली भी करने नहीं गया था, वो एक सेमिनार में गया था सिलचर में, सुनिए वो अब डेट भी बचा था, वो सेकेंड अगस्त में गया था, एक, एक डेरेक ओब्रायन लीड कर रहे थे parliamentary delegation along with some MLA from यहाँ आसाम में, उनको एयरपोर्ट से बाहर नहीं आने दिया। उसके बारे में तो थोड़ा भाषण हो जाइए ना। यह आया, रैली किया, बांग्ला को गाली दे के गया, और आप कह रहे हो कोई रैली रद्द कर गया।
संजय जी,
हेलीकॉप्टर के तकनीकी कारण, बिल्कुल तकनीकी कारण होगा, अगर कोई प्रॉब्लम हो तो उनको पूछिए, मामला कीजिए।
अच्छा, जब मामला समझ से बाहर हो जाए तो तकनीकी ही हो जाता है।
और आसाम में जाके हमारा लोग चार एमपी था, दो एमएलए था, एक बंगाल का मिनिस्टर था, एयरपोर्ट में, एयरपोर्ट में उनके खिलाफ पुलिस आके पुलिस ने मारा पीटा, एयरपोर्ट में अटक अटके रख दिया और कुछ नहीं हुआ पर वहां डेमोक्रेसी नहीं था।
जी, अरे पूरी दुनिया घूम के सर मामला आपने तकनीकी बना दिया।
डेमोक्रेसी किसी एक तरह से नहीं होता है।
केसी त्यागी जी, पूरी दुनिया का सैर कराने के बाद मामला तकनीकी बना दिया। मैं आ रही हूँ त्यागी जी आपके पास एक बार। संजय निरुपम जी आपसे एक रिएक्शन।
क्यों तकनीकी? अभी अभी आपने, अभी अभी आपको तो देख दिया, ये बीजेपी बीजेपी और आप लोगों का डबल स्टैंडर्ड को एक्सपोज कर दिया।
अरे रुको तुम्ही one minute sir one minute one minute one minute एक सेकंड।
Assam में क्या हो रहा था? कर दिया ना।
संजय निरुपम जी, अब सवाल यह है कि हेलीकॉप्टर लैंडिंग का परमिशन नहीं देंगे, पिछली बार फोन पर रैली को संबोधित करना पड़ा, आज एक मुख्यमंत्री को रांची में पहले पहुंचना पड़ा, रांची से फिर वो बाई कार जाकर पुरुलिया में एक रैली कर पाए।
ना ना, थोड़ा भूल हो जाइए हो जाइए। <coughs>
सवाल यह है कि लोकतंत्र और संविधान तब भी तो बचेगा ना जब हर पार्टी का नेता कहीं भी जाकर भाषण दे पाएगा। ऐसा क्या खतरा है एक चुने हुए मुख्यमंत्री से? संजय जी।
नहीं, अगर संवैधानिक तौर पर बात करें तो किसी भी व्यक्ति को हिंदुस्तान के किसी भी राज्य में जाकर के अपनी बात रखने का हक है और यह हमारे देश में एक व्यवस्था है, कायदा है।
हम्म।
लेकिन भारतीय जनता पार्टी और उसके मुख्यमंत्री और उसके नेतागण जिस प्रकार से पश्चिम बंगाल में बार बार जाकर के जिस प्रकार से वहां के माहौल को सांप्रदायिक बनाने का प्रयत्न कर रहे हैं, वो वो एक विशेष परिस्थिति है। उस परिस्थिति में राज्य सरकारों को कुछ ऐसे फैसले करने पड़ते हैं जो संवैधानिक तौर पर सही नहीं लगता, जो लोगों को तकलीफ दे सकते हैं, मुझे भी तकलीफ दे रही है।
रूडी जी को दिखाइए इनके साथ।
लेकिन पश्चिम बंगाल के लेकिन पश्चिम बंगाल पश्चिम बंगाल के माहौल बेहतर रहे और तनावपूर्ण न हो और कानून और व्यवस्था का नया मुद्दा न तैयार हो, ऐसे दृष्टिकोण से राज्य प्रशासन यह निर्णय लेता है। योगी आदित्यनाथ अपने आप में एक सांप्रदायिक व्यक्ति हैं। योगी आदित्यनाथ को नया सर्टिफिकेट या उसको सत्यापित करने की जरूरत नहीं है। वो एक सांप्रदायिक व्यक्ति है, उनका सांप्रदायिक बैकग्राउंड रहा है और जिस प्रकार की उन्होंने हरकतें की है, जिस प्रकार की बयानबाजी की है, उसको देखते हुए अगर वो आएंगे किसी भी स्टेट में भाषण देने तो निश्चित, हाँ, तो ये दुर्भाग्य है इस देश का, ये देश का दुर्भाग्य है कि बाबा लोग इस देश के मुख्यमंत्री बन रहे हैं और बाबा लोग देश के देश को प्रदेश को चलाने के बजाय वो मंदिर मस्जिद में ज्यादा रुचि ले रहे हैं।
यूपी ने सांप्रदायिक व्यक्ति को मुख्यमंत्री बना दिया।
वो ज्यादा रुचि इस बात में लेते हैं कि कैसे लोगों को लोगों की जिंदगी में दखल दिया जाए। आज पूरे उत्तर प्रदेश के कानून और व्यवस्था बर्बाद हो चुकी है।
रूडी जी
पूरे उत्तर प्रदेश में जो शिक्षक हो या डॉक्टर हो सब रास्ते पे हैं, किसी तरफ ध्यान नहीं है। गोरखपुर में बच्चे मर गए, इनके योगी साहब का कोई ध्यान नहीं है। तो एक मुख्यमंत्री जो पूरी तरह से फेल हो गया है, अपना प्रदेश संभाल नहीं पाता, दूसरे प्रदेश में जाके कौन सा बड़ा तीर मार लेगा। तो इससे बेहतर है, मैं भी चाहूंगा कि योगी जी उत्तर प्रदेश पर ध्यान दें और उत्तर प्रदेश को एक विकास के मार्ग पर सही ढंग से लेके जाएं, क्योंकि इस
ठीक है, दो बिंदु पर जवाब रूडी जी, दो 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 बिंदु पर जवाब। एक तो आपने मुख्यमंत्री दिया है यूपी को या अपना चुनाव प्र, एक प्रभारी दे दिया है यूपी की जनता को, यूपी संभल नहीं रहा, तमाम जगहों पर प्रचार के लिए जा रहे हैं। और दूसरा वो खुले शब्दों में कह रहे हैं कि सांप्रदायिक व्यक्ति हैं।
देखिए, एक तो एक तो जब सामान्य रूप से अंजना जी, एक तो जिस प्रकार से हमारे मंडल साहब ने आपको संबोधित किया और इन जिस जितने नफरत की बोली जिस तरह से उपयोग करते हैं, इनके सहयोगी पार्लियामेंट में भी इसी प्रकार से बोलते हैं और कभी अपने तथ्य रखने में इस प्रकार का नफरत नहीं दर्शाना चाहिए जो शायद लोकतंत्र में कभी हम इसकी भरपाई नहीं कर पाएंगे। हमारे मित्र हैं निरुपम साहब, अब वो जिस प्रकार का शब्द उपयोग कर रहे हैं योगी जी के बारे में, शायद ये उसी वक्त लोकसभा में ये भी थे जब योगी जी भी थे, और मैं नहीं समझता हूं कि एक राज्य के मुख्यमंत्री को जिस प्रकार के शब्दों का, अपमानजनक शब्दों का, और ये सभी कांग्रेस के मित्र और टीएमसी के मित्र इस देश में सर्टिफिकेट देने वाले हो गए हैं कि कौन सांप्रदायिक है, कौन गैर सांप्रदायिक है, ये एक अलग विषय है। किसी राज्य के मुख्यमंत्री, और वो सबसे पहले भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता भी हैं, एक सांसद भी रहे हैं और योगी भी हैं, उनका नाम योगी आदित्यनाथ है, किसी बड़े मठ के पुजारी भी रहे हैं, उनके जिस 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 जगह जाके उन्होंने दीक्षा ली है उनका एक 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 इतिहास है। तो ठीक है, आपके राजनीति में, कांग्रेस के राजनीति में साधु संतों का अपमान करना एक आपके राजनीतिक राजनीतिक प्रयासों का एक हिस्सा है, उस पर तो मैं कोई टिप्पणी नहीं करूंगा।
आ रही हूँ संजय जी, आ रही हूँ।
लेकिन मूल रूप से एक मौलिक अधिकार है, एक राजनीतिक पार्टी के नेता के रूप में किसी भी राज्य में जाके मैं संबोधन कर सकता हूं।
साधु।
और अगर आपको लगे तो आप जिस प्रकार से आपने सीबीआई को रोक दिया, आपको गिरफ्तार कर लेना चाहिए था योगी जी को, आप कर लेते। अगर आपकी इतनी ही बड़ी मंशा है कि लोकतंत्र में आप हर चीज को चुनौती देना चाहते हैं तो आपको योगी जी को गिरफ्तार कर लेते, तब शायद इस देश में लोकतंत्र की परिभाषा आप जैसे लोगों को समझ में आती।